हेलो वेलकम टू माई चैनल स्टेडी बेस्ट तरह आज आपन बगना रहे मैस्ट ची टेस्ट टू डाट इस डे थार्टी तो अल्रेडी मी मैस्ट से काई वीडियो अपलोड के लिए पन खुब जनांची रेक्वेस्ट होती कि टेस्ट चा वीडियो पहलांद अपलोड करा मन आज मैं पहलांद टेस्ट चे वीडियो अपलोड करता है तो टेस्ट टू मैद आपने पहला जो कोशन टेस्ट टू जी आहे जो आपने एक्टिविटी नंबर थर्टी माजे डे थर्टी ची सुदा आहे दोज दिवस आहे तो सगत पहलांद बगाद टेस्ट टू मनला पहल आपला कोश्चन आए, choose the correct alternative option for the questions given below, मंझे आपला काई तो MCQ आए, चार मास्टा कोश्चन आए थी, तो पहिलना याचा तो MCQ पहा काई दिलेला है, write two numbers, whose sum is 17, आपला दो number आशेर करेचे, कि तेची sum 17 एड़ा पाजी, तो अप्शन बगा, minus 1, minus 18, 18, 1, minus 1, 18, और 18, minus 1, तो यहाचा अंसर इल, d, 18, और minus 1, यहाचा तो आपला काई तो सत रहे थे, तो आना पहाच second MCQ काई दिलेला है, dash dash is a solution of equation, x plus y minus 12 is equal to 0, आथ यहाँ मदे option 10, 2, 10, minus 2, minus 14, 2, and minus 10, minus 2, आथा काई जहले पाहाँ, कि यहाँ मदे अपले English चे सुधा PDF आले लिया है, मेर्ची और मराठी चे सुधा PDF आले लिया है, तो English चे PDF मदे C जी option आए, ते 14, minus 2 दिलेला है, ते बहुत एक चुकी चाहाँ, कारण जर ते 14, minus 2 आशेल, तर A आनी C आशेल, दोन आशेल, ते आमोले तुमी जब मराठी मदे जब वेरिफाई केला आशेल, तर ती तर माइनस 14 आनी plus 2 आशा है, ते आमोले option H है करेक्ट आशेल, 10, 2 जर आपन कसक पाइचे या मदे X प्लस Y जर ठीकाने आपले 10 आनी 2 चे वेल्यू पुट करेचे, 10 प्लस 2, 12 आनी 12 माइनस 12, 0 है तुम, याचा option काईत आशेल, A है तुम, तजर काई confusion होता असेल, ते पहा कि English मदे C जो परिया है, तो चुकी चाहे, ते आनाम ते पहा, थर्ड जर यमसी क्यों काई दिलेला ही, इन राइट आंगल ट्राइंगल, लेंट ओफ हाइपोतिनेस इस 15 सेंटिमेटर, देन, फाइंड दे लेंट ओफ मेडियन ड्राउन ओन हाइपोतिनेस, अप्शन बगा 7.5 सेंटिमेटर, 30 सेंटिमेटर, 15 सेंटिमेटर, और 10 सेंटिमेटर, तो आपले अलम आहीता है, राइट एंगल, ट्राइंगल जर आपन काड़तो, ते आवाज जो हाइपोतिनेस आसतो, ते हाइपोतिनेस मदू जर आपन मेडियन काड़तो, मैंजिट्ये का हो तो मेंडियान डिवाइड करतों अपने है предложra मैंझिट्ये डिवाइड करतों मैंजिट्य मेड़ पॉयंट उहतों पॉयंट जो थोफ थोफ हाप पाट मेंदी डिवाइड होथे तो हाप होचले ऊल्च्ण मदिस उस टों सिर 29 संटिमेटर त्यार अंतर चाउता कोश्चन चाउता एमस्यो की बगा काय दिले ला ही इन ट्रियंगल A, B, C एंगल A is 40 डिग्री एंगल B is 70 डिग्री देन फाइंड अंगल C अथा अपले ला माहिटते कि ट्रियंगल उटले है ट्रियंगल मदे पूर्ण एंगल ची बेरीज 180 डिग्री आसते अथा एंगल A, B दिले ला है एंगल C कासा काड़ना है एंगल A, B काया है ना 40 प्लस 70, 110 डिग्री आने तो 180 मदे माइनस कराइचे मा किती आतो 70 डिग्री ओप्शन बगा 110, 70, 60 अने ना वदाश दिले ला है आप्शन कोंते है ना आप्शन B, 70 है ना तार्शा प्रकार है MC की होते 4 मार्च चे आता कोशन 2 पहो कोशन 2 मदे बगा solve the following sub-questions 3 मार्च साथी मझे आपले ला 1-1 मार्च चे आचे 3 sub-questions दिले ला है ति तीन इन आपले ला solve करें चाहेद ति आम अदला पहला कोशन बगा काई दिले ला है if x plus y is equal to 65 and x minus y is equal to 35 then find the value of x and y खुब सिंपल आ है पहले लांदा काई करा आपन x plus y is equal to 65 हैला equation 1 दिया x minus y is equal to 35 हैला equation 2 दिया आति या माझे तुमी जबगित लासे yy चे opposite sign हेता है आणी x x हे होता मुझे common same sign मादले हैता x x हे coefficient same है तो आपन काई मनुशक्त किया मदे कि आपन add equation 1 and 2 कर शक्तो equation add आनी 1 and 2 हैला आपन तो या मदले plus y and minus y get cancel होता x plus x 2x होता आणी 65 plus 35 याचा answer 100 हैता मुझे आपना answer काई हलो 2x is equal to 100 आले मा आपन x is equal to काई हैनार 100 divided by 2 मझे 50 हैनार आपने x ची value 50 आले लिये आता put the value of x is equal to 50 in equation 1 की माद 2 कर शक्तो समझा मी equation 1 मदे put केला equation 1 काई है x plus y is equal to 65 मा x साटिकान मी 15 put केला plus y is equal to 65 y is equal to काई हलो 65 minus 50 y is equal to 50 नालो 15 आले y ची value मा शेउट्या आपन काई लिये हू x is equal to 15 आने y is equal to 15 या साब पहला सब कोशन होता तया आपने सब कोशन काई दे लिला है पहा write the following statement in equation from using variables x and y तर आपले एक statement दे लिला है तया statement ला equation फोम अदे ला है आपले ला statement काई दे लिला है x आने y variable यूज कराई चेथ statement काई दे लिला है sum of two numbers is 15 and difference is 11 तो मग पहले आपले ला कदी ही लक्षा ठ्यावा लगली x आने y variable करताई दे लिला आपले लिला है यूज करने चेथो समजा में greater number x consider केला आने smaller number y consider केला तो मग पहले अंदा sum मादे काई प्रब्लम है sum of two numbers is 15 x plus y is equal to 15 ये पहले आला आता दुसरा काई difference is 11 आता मंग y minus x गया चागे x minus y तर आपन consider काई केले greater number x आने smaller number y है x minus y is equal to 11 या ठीकाने आपले ला solve कराई चाने फक्त आपले equation form दे लाहिचा है फक्त वन माक्स सकोशन आया त्याना अंते बागा third काई दे ले लाहिए identify the test by which given two triangles are congruent दोन triangle दे ले ले लाहिच आन ते दोन triangle कोन थे test ले ना congruent है ते बागा तर तुम्हाल दे डाग्रम मादे नोटेशन हों करता है कि a b is congruent to pq, b c is congruent to qr, a c is congruent to pr अने यह तीनी साइड एक में काला congruent है आपन शेवटे आसा काल जी शकता है triangle a b c is congruent to triangle pqr by yes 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 test ठीक है अच्छे 3 sub questions होते question 2 आची जीत समतो question 3 जवा है ते आमादे आपने लेला कराएचे solve the falling sub questions 8 मारकाला है और 4 आमादे sub questions स्विचार लेला है तो मजे प्रत्तिकी 2 दोन-दोन मारकाला है याई ते आतला पहला sub question बगा काय दिलेला है divide segment a b of length 7 cm in the ratio of 382 382 में इस तुमाला सांगतों काय कराएचे पहलें दा आपलेला scale गहेचे 7 cm आपलेला a b length काडएचे a वरुन एक acute angle काडएचे acute angle काड़ेचे acute angle काड़े आनंतर आपलेला काय करेचे ते ratio कीचे दिलेला है 3 to 2 मादे है 3 plus 2 माजे 5 parts मादे a1, a2, a3, a4, a5 using compass आपलेला मारक करेचे ते आनंतर a 5 b परेंचा point जोइन करेचे ते आनंतर पोराक using compass ते लाच parallel line काडएचे a3 परेंचे parallel line 3 to 2 मादे करेचे ते ही आचे procedure आपलेला आपलेला एक्जाम मादे फक्त डाइगराम काडएचे पन मी बाजुला steps काड़ेली रहे पहली step, draw a segment a b of length 7 cm ते आनंतर, draw any ray ax making acute angle with a b third step, with the help of compass mark 5 plus 8 is equal to 13 3 plus 2 is equal to 5 करेक्शन compass mark मादे काय करेचे 3 plus 2 is equal to 5 आचे कराईचा ही 3 plus 2 3 is equal to 5 points at equal distance on array a b a1, a2, a3, a4, a5 करें 500 points है ते आनंतर, fourth step join b with a5 का कराईचा आपन point आपन draw parallel segment b a5 from a3 आनी, short step parallel lines drawn from a3 will be intersect segment a b नेम्द that point as c and c is a point on segment a b which divides in the ratio of 3s to 2 आते या ठीकम, तुम्हा steps लहेचाने, steps ही तुम्हा कायजी करूनका फक्त तुम्हा डाइगराम काड़ाएचा है जा तुम्हा डाइगराम अदे कुता आचाने तासल तुम्हा steps तुम्हा फॉलो करा, वाज़ा आनी तुम्हा डाइगरम काड़ा आसा होता हाँ फ़ाइला सबक्ष्ण, त्याननतर second सबक्ष्ण बगा काय दिलेला है if triangle a, b, c is similar to triangle p, q, r या ठीकाने अपलेला boxes फिल कराया चाहे, angle a is congruent to angle p, ये दिलेला है अल्यदी, angle b is congruent to अपलेला box दिलेला है, त्या box मदे काय अना, angle q, n, r त्याननतर, third मदे, angle c is congruent to box दिलेला है, त्या काय अना, angle r, n, r त्याननतर, b, एक सबक्ष्ण आये तचामदे, आपलेला, same proportion मदे आहे तिदेचा है, a, b upon p, q दिलेला है, is equal to b c upon box दिलेला है, त्या box मदे काय अना, qr n, r, is equal to box divided by pr दिलेला है, त्या box मदे अना, ac n, r, आसा हार second question होता त्याननतर, third question बगा काय दिलेला है, सब question, solve 3x minus 2y is equal to 20 and x plus 3y is equal to 14, और या मदे पुनांगीन एक correction आहे अपने जी English PDF आलेले आहे, त्या मदे x plus 3y is equal to 49, 3 यहते plus minus sign मदे थोड़ा सा problem है त्या मदे तुम्ही काय करा है, यह question साथी, तुम्ही मराठी ची PDF आहे, त्या मराठी ची PDF मदे जी test आहे, त्या मदे तुम्हाला sign जगे लेतर, आता करेक्शन आशा मनता है नानी English मदे ज़र जी दिलेला है, जीते ज़र आप minus जगेतले आपन त्या ठीकानी, त्या आपला answer ही point point मदे यहता है, आन्टे बहुतेक तरते correction आशाना रहे, translate करताना plus minus आलेला है तुम्हीं मराठी ची ची त्या मदे बहा, मारा ठीजा जो third question है, तो एकदम बरोबर आहे, तो refer करा आसा question है, 3x minus 2y is equal to 20, and x plus 3y is equal to 14 महीं हे कसे solve कराएचे, पहले आले एक equation 1 दिया, दुसरा equation 2 दिया माँ अपलेला काय कराएचेत, अपलेला coefficient सेम कराएचे, अपोजिट साइन कराएचे माँ अपन काय करू, multiply equation 1 by 3, and 2 by, equation 2 by 2, कराएचे 3 into 2, जो y अपले 6 होना, अपले 6 होना, खल्चे equation ला 3 आहेचे, तो 2 दो multiply कराएचे 6 होना, मुझे 6 6 सार करे हैना, मुझे आपले solve करता हैना, ते अपने equation काय बनतात, माँ आपले 3 दो multiply केला तो पहला equation ला 9x-6y is equal to 68 मुझे पोना कायाना, 2x plus 6y is equal to 28, याशे यह दोन equation आपना, अपना minus 6 and plus 6 दिसते आपना, दोन equation add करा 9 plus 2 कायतो 11x 60 plus 28 कायतो 88, मुझे x is equal to 88 divided by 11 यानर, मुझे x is equal to 8 यानर, अपना ते आनंतर काय कराएचे put x is equal to 8 in any equation, equation 1, 2, 3, 4, कुछ ले equation मजे put करसे, मैं equation 1 मजे put केला equation 1 काया है, 3x minus 2y is equal to 20 3 into 8 minus 2y is equal to 20, 3 into 8 is 24, 24 minus 2y is equal to 20 minus 2y is equal to 20 minus 24 मुझे minus 2y is equal to minus 4 मुझे y is equal to काया minus 4 divided by minus 2 minus minus get cancelled हो, 4 divided by 2 y is equal to 2 मा अपने शिवुटि का लेचे solution of equation x, y is 8, 2 आचा फाइना अपलेना answer लेचा है आचा हाँ problem होता त्या नंत्रा है fourth last question आए हाँ या question मदे काय दिलेला है बहा आथ या question मदे सुधा तुम्ही जा बगितले English मदे जी test दिलेले pdf मदे हा question अरदवट दिलेला है पूर्ण question दो तुम्हा रेफर कराया चासे तो मराठी मदे बागा लगल तरचा translation में जी तो के लेला है ते पहाँ total cost of 6 pens and 4 pens is rupees 50 total cost of 4 pens and 6 pens is rupees 40 find the cost of 1 pen and 1 pencil आपलेला काड़ेचे तो बगा तेला equation form मदे बहिना साथे पढ़े अंदर consider काड़ा लगा आपलेला let cost of 1 pen is rupees x and cost of 1 pencil is rupees y मा equation का याना आपले जी condition दिले तावरोन पहले equation याना 6x plus 4y is equal to 50 दूसरे equation याना 4x plus 6y is equal to 40 हे equation 2 आले मा आपन हे 2 equation लापन काई कुरू आता हे 2 equation जी बग इतले आपन 6x plus 4y and 4x plus 6y या ठीकाने काई हो तो आपले coefficient interchange जाले याथ आपले हे 10th मदे पन linear equation मदे पहले दूसरे आज़े साइज मदे आपले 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 काई करे चासे दोन equation add करे चे दोन equation subtract करे चे आले ले equation आपले solve करे चे मुँँ सगवात पहलांदा दून equation add कोरूं बगू add equation 1 and 2 काय नर 6 plus 4 10 4 plus 6 10 50 plus 40 19 मुझे 10x plus 10y is equal to 90 नर तेला आजर divided by 10 पूराण equation ले केला त्रकाया नर आ x plus y is equal to 9 नर तेला आपन equation 3 करूं मँँ पुना काय करूं subtract equation 2 from 1 करूं करना आपले add केला पुना minus करूं मुँ नर्काया 9-4 is 2 4 minus 6 is minus 2 50 minus 40 is 10 मुँ काया नर 2x minus 2y is equal to 10 नर divided by 2 पूराण equation ले केला X minus Y is equal to 5 यहना, ही equation 4 आलो मा अता solve the equation 3 and 4 X plus Y is equal to 9 and X minus Y is equal to 5 ही solve कासा करना, plus Y minus Y get cancelled 2X is equal to 14 यहना, X is equal to 14 divided by 2 X is equal to 7 यहना अता अपलेला काया करेंची, put the value of X is equal to 7 in equation, in equation 1, 2, 3, 4 मधी, equation 3 मधी पुट केला equation 3 is what, X plus Y is equal to 9 मन्जे 7 plus Y is equal to 9 and Y is equal to 2 मन्जे आपन यहाँ उरूं कासा करेंची, X is equal to 7 Y is equal to 2 अपलेला अंसर काया लेहेचे है पाहा फाइनला अंसर लेहेचे, price of, कि मा cost price of 1 pen is Rs.7 and cost price of 1 pen is Rs.2 आशा प्रकार यहां मैंची सर्जे test 2 हता हाँ वीडियो समतो तुम्हाला वीडियो अवल्डा सिल्थ लाइक करा अंसर वात इंपोर्टन चैनल ले सब्सक्राब कराला विश्रों कर थैंक्यू